पंजाब में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की सुरक्षा में बड़ी चूक हुई है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का काफिला पंजाब के फिरोजपुर में एक फ्लाई ओवर पर 20 मिनट तक फसा रहा जहां से प्रधान मंत्री गुजर रहे थे उस रास्ते को कई अंदोलन कारियों ने ब्लॉक कर दिया जहां प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी भसे थे वो जगह पाकिस्तान से सिर्फ 10 किलो मिटर दूर थी केंद्री एग्री मंत्राले समेत तमाम एक्सपर्ट्स इसे प्रधान मंत्री की सुरक्षा में बड़ी चूक मान रहे हैं ऐसे में लोगों के मन में सवाल है कि अगर ये प्रधर्शनकारी प्रधान मंत्री पर हमला कर देते तो क्या होता तो यहां आपको बता दें कि जैसे ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की गाड़ी भसी उसके कुछ ही सेकिंड्स बाद SPG कमांडोस एक्शन मोड में आ गए प्रधान मंत्री को क्लोज प्रोटेक्शन दे रहे इन SPG कमांडोस के पास जो हतियार थे वो बेहद ही घातक थे इन SPG कमांडोस को खतरनाक FNF Assault Rifles से लेस किया जाता है इसके साथ उनके पास एक फुली आटोमेटिक गन भी होती है FNF Assault Rifles क्या होती हैं उसके बारे में आपको बताएंगे लेगिन पहले आपको बता दे कि SPG कमांडोस हर समय खास सूट में रहते हैं SPG कमांडोस के जूते से लेकर चश्मा सब बेहद खास हैं इन कमांडोस का जूता बेहद ही हाई क्वालिटी का होता है जो उन्हें फिसलने से बचाता है इनके गलव्ज बेहद ही मजबूत होते हैं ये गलव्ज SPG कमांडोस को किसी भी तरहे की चोट से बचाते हैं SPG कमांडोस के चश्मे भी अलग होते हैं वो लोगपर निगरानी रखने में मदद करने के अलावा लड़ते समय SPG कमांडोस की आखों को सुरक्षित भी रखते हैं चलिए अब आपको बताते हैं SPG कमांडोस के सबसे घातक हतियार के बारे में आप इस कमांडो को देखिए इस कमांडो के हाथ में जो असॉल्ट राइफल है वो बेहद ही घातक है SPG Commandos के पास Belgium में बनी FNF-2000 और FNP-90 Assault Rifles होती है पहले बात कर लेते हैं FNF-2000 की FNF-2000 Assault Rifle की रेंज 500 मीटर तक होती है ये semi-automatic और fully automatic दोनों ही मोड पर दुश्मनों की धज्जियां उड़ा देती है ये Assault Rifle एक मिनिट में 850 राउंड गोलिया दागती है SPG Commandos के पास FNP-90 Assault Rifle भी होती है ये Assault Rifle भी Belgium की है इसकी रेंज 200 मीटर तक होती है और ये राइफल एक मिनिट में 900 राउंड गोलिया दागती है